बहुत दूर तक जाना पड़ता है यह जानने के लिए की नस्दीक कौन है जो महिला लंबे समय तक पुरुष के सपर्ष से दूर रहती है वह महिला संभोग करते समय ज्यादा उपतेजना के कारण पांच मिनट में ही संतुष्ट हो जाती है जिन्दगी के हाथ नहीं होते लेकिन तभी कभी वो ऐसा थपड मारती है जो पूरी उमर याद रहता है उस मर्द के इंतजार में एक औरत वर्षों संभोग के बिना रह सकती है जिसे बहुत दिल से चाहती है जबकि पुरुष किसी के भी साथ बहएक जाते हैं चल जिन्दगी की नई शुरुवात करते हैं जो उम्मीद औरों से की थी वो अब खुद से करते हैं अगर संभोग करने में मज़ा नहीं आता तो इस दुनिया का वजूद ही नहीं रहता मरने के बाद की गई तारीफ और दिल दुखाने के बाद मांगी गई माफी इन दोनों का कोई महत्व नहीं होता लिंग का बड़ा होना या छोटा होना मायने नहीं रखता बलकि लिंग में कसाबट होने से योनी को ज्यादा आनंद मिलता है अगर आप सही दिशा में है तो चिंता मत कीजिए बलकि उस दिशा में चलते रहे ऐसा करने से अवश्य ही आप अपने लक्षे को प्रात कर लेंगे संभोग के आनंद की शुरुआत चम्डी के स्पर्ष से शुरू होती है और वीर्य पतन पर खत्म हो जाती है आपकी खुशी इस पर निर्भर नहीं करती की आपके पास क्या है बलकि आपकी खुशी इस पर निर्भर करती है की आप क्या सोचते हैं पुरुष का लिन बढ़ा हो और संभोग देर तक किया जाए तो महिला की गुफा में सुजन आ जाती है जब कोई महिला ज्यादा उत्तेजित होती है तो वह महिला खूद अपनी गुफा में उंगली डालने लगती है यदि कोई कुम्बारी लड़की किसी के साथ संबंध बना लेती है तो उसका कुम्बारापन भंग हो जाता है यौन क्रियाओं से किसी भी रिष्टे में सुधार किया जा सकता है जिस स्त्री की योनी छोटी होती है उस स्त्री को संभोग करने पर ज्यादा दर्ध होता है संभोग करते वक्त स्त्री के स्तनों को दबाना, गुफा को सहलाना, उन्ठों पर किस करने स्त्री ज्यादा उप्तेजित हो जाती है हमेशा इस बात पर यकीन रखिए कि जो आने वाला है वह बीते कल से बहतरीन होगा खास कर ऐसी औरतें दूसरे मर्दों के साथ संबंध बना लेती है जो औरतें ज्यादा पैसों पर मरती है संभोग के दौरान हर स्त्री की यही इच्छा होती है कि पुरुष उनकी गुफा को पूर्न रूप से संतुष्ट करे किसी औरत का पिछवाड़ा तब बढ़ने लगता है जब वह बहुत ज्यादा संभोग करती है जिस औरत के स्तन बढ़े और पूचे होते हैं उसकी योनी भी बढ़ी होती है जदि आप अपने सपने को पाने की हिम्मत रखते हैं आपका हर सपना सच हो सकता है